और West Bank के बॉर्डर पे इस वक्त हम लोग हैं। हम लोग इस वक्त West Bank के अंदर हैं, रमल्ला के नज़दीक हैं। और आपको बता दें कि कई क्रॉसिंग होते हैं। एक क्रॉसिंग हमारे पीछे में आप देख सकते हैं, हमारे कैमरा पर्सन आपको तस्वीरें दिखाने की कोशिश करेंगे। वहाँ से हम प्रवेश किए हैं, जो इस वक्त आपको कैमरे पर दिख रहा है उधर Israel है, जो आपको Israel से हम लोग West Bank की तरफ प्रवेश किए हैं और रमल्ला थोड़ी देर में पहुंचेंगे। लेकिन ये कहा जा रहा है कि West Bank तीसरे फ्रंट के तौर पे खुल सकता है। आपको दिखा दें, ये जो स्ट्रक्चर बनाया गया है, जब दोनों सीमाओं के बीच में तनाव बढ़ता है तो इधर से आना जाना होता है। ये जो स्ट्रक्चर बनाया गया और ये गाड़ियों के मूवमेंट के लिए है। जब इजरायली, Israel के लोग इधर नहीं आते, लेकिन Palestine के लोगों को उधर जाना होता है, तो ये स्ट्रक्चर बनाया गया होता है। आमतौर पे Israel के लोग यहाँ नहीं आते, लेकिन ये स्ट्रक्चर आम लोगों के लिए आने जाने के लिए बनाया होता है जब तनाव की स्थिति होती है। और इस वक्त देख सकते हैं आपको ये तमाम जो शहर दिख रहे हैं, इसमें इधर Israel के शहर दिख रहे हैं, वहाँ भी सामने में Israel है, और इधर आपको Palestine का शहर दिख रहा है, यानी ये West Bank का शहर है। तो हम हर जगह से आपको रिपोर्ट करते हुए दिखा रहे हैं कि किस तरह की स्थिति है। तनावपूर्ण माहौल में हम वहाँ वहाँ तक आपको ले जा रहे हैं जो Israel के बॉर्डर से लगते हैं। तो Gaza का ही एक दूसरा हिस्सा जो है वो West Bank है और ये फिलिस्तीन के अंदर अंतर्गत आता है, लेकिन दोनों का बॉर्डर अलग-अलग है। West Bank अगर पूर्व में है तो Gaza बिल्कुल दक्षिण में पड़ता है Israel के। और इस वक्त हम लोग West Bank से आपको बता रहे हैं कि किस तरह से बॉर्डर क्रॉसिंग करके हम लोग पहुंचे हैं West Bank में। न्यूज़ 18 इंडिया से हम और हमारे कैमरा पर्सन करम सिंह आ गए हैं West Bank. West Bank यानी फिलिस्तीन, Israel की सीमा से जस्ट अभी थोड़ी देर पहले हम लोग महज 500 मीटर की दूरी पर घुसे हैं West Bank में। और जब Israel से आप West Bank में घुसते हैं तो यहाँ की तस्वीर आपको बिल्कुल अलग हो जाती है। कितना विकास दोनों के बीच में है वो फर्क यहाँ साफ दिखता है। आप देख सकते हैं, आपको दिखा रहे हैं, ये सड़कें जो हैं फिलिस्तीन की हैं, West Bank की हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि West Bank तीसरा फ्रंट खुल सकता है पूरी लड़ाई में। Hamas के खिलाफ जो Israel की लड़ाई है, पहला फ्रंट Gaza में है, दूसरा फ्रंट उत्तर लेबनान बॉर्डर में है और तीसरा फ्रंट West Bank में खुल सकता है। लेकिन अभी हमें दिखाने का मकसद ये है कि दोनों की तुलनात्मक दृष्टि से आपको दिखाते हैं कि Israel में जहां हमारी गाड़ियां बहुत रफ्तार से भागती हैं, यहाँ क्या स्थिति है West Bank में। West Bank में गरीबी बहुत है, Gaza में बहुत गरीबी है। पर कैपिटा इनकम Israel और फिलिस्तीन के बीच कोई तुलना नहीं है, बहुत बड़ा फर्क है, ज़मीन आसमान का फर्क है। और यहाँ देख सकते हैं, चाहे इमारतों की बात करें, जहाँ गगनचुंबी इमारतें हैं, अच्छी अच्छी इमारतें आपको Israel के अलग-अलग दूसरे शहरों में भी दिखेंगी। यहाँ का जो स्ट्रक्चर है West Bank का वो बिल्कुल अलग दिखता है। गरीबी है, बहुत विकास नहीं है।
और वो तस्वीर जब हम यहाँ प्रवेश करते हैं तो वो आपको दिखता है। ये देख सकते हैं तस्वीरें यहाँ Israel के किसी भी शहर से बिल्कुल अलग दिखता है West Bank. वहाँ के विकास, एक तरफ यूरोपियन और पश्चिमी देशों की तर्ज पर Israel का विकास हुआ है तो West Bank बिल्कुल पिछड़ा सा दिखता है। कुछ कुछ शहर हैं वहाँ कुछ अच्छी इमारतें आपको दिखेंगी। हम रमल्ला की तरफ प्रवेश कर रहे हैं, लेकिन यहाँ जब हम प्रवेश किए तो दोनों के बीच का फर्क दिख जाता है। Israel एक देश है, फिलिस्तीन एक टेरिटरी है और देश के तौर पे फिलिस्तीन अभी तक नहीं बना है, लेकिन Israel बतौर देश भी छोटा देश वो भी है और लड़ाई लगातार फिलिस्तीन से चलती है। लेकिन जो हर जो स्ट्रक्चर होते हैं विकास के, जो यहाँ के लोग हैं उनका इनकम है, जो Palestine का इनकम है, जो Israel का इनकम है, उसका असर यहाँ के शहरों पर भी दिखता है, यहाँ के इलाकों पर भी दिख जाता है। शहरें आज खाली हैं और भले West Bank में भी, जो West Bank के मुताबिक यानी Palestine के लोगों के मुताबिक 80 से ज़्यादा लोगों की मौत हुई है। युद्ध अभी पूरी तरह से चल रहा है हमास की तरफ, लेकिन West Bank में भी कभी-कभी झड़पें होती हैं Israel और फिलिस्तीन के बीच में, यहाँ के लोगों के बीच में, यहाँ के लोगों के साथ। तो अभी तक 80 से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है, लेकिन ये रिपोर्ट दिखाने का हमारा मकसद ये था कि आप देख सके हमारे कैमरे से कि Israel और फिलिस्तीन का फ़र्क कितना है। लेकिन फिर भी दोनों के बीच में लंबी लड़ाई चल रही है। एक तरफ हमास है तो यहाँ पैलेस्टीनियन अथॉरिटी है। इस वक्त हम लोग रमल्ला में है। रमल्ला एक तरह से कह सकते हैं पॉलिटिकल सीट है, राजधानी तो आधिकारिक तौर पे नहीं है, लेकिन तमाम राजनीतिक तौर पे प्रमुख लोग यहीं बैठते हैं। एक तरह से राजधानी के तौर पे काम करता है। और ये अलमनारा स्क्वायर है, this is Al Manara square, जहां चार लाइन को आप देख सकते हैं। लेकिन हमारे साथ कुछ लोग हैं, उनसे बातचीत करते हैं जो फिलिस्तीनी हैं और कैसे देख रहे हैं Gaza में जो लड़ाई चल रही है Israel और हमास के बीच में। हमारे साथ बात करने के लिए एक महिला है और कुछ युवा हैं। What's your name ma'am? Thank you for talking to us. What's your name?
Cindy.
Sorry?
Cindy.
How do you think this, how your opinion about this war? Hamas first attacked on Israel and then Israel attacking in Gaza. How do you see this?
So I see this is that um, Netanyahu attacks every day. Um, he every day. So Hamas, what he what they're doing is is protecting us here, protecting the people, protecting the kids. Netanyahu is a liar, and Netanyahu is a thief. And he lies to the United States to get money from them. He says it's a war. We don't have a war here. A war is when it's a tank against a tank, a gun against a gun. It's not like that here.
तो how West Bank is reacting, because Gaza is far away from here, how West Bank is reacting, because both of the enclaves are Gaza and West Bank is part of, are part of Palestine. How West Bank is reacting?
Well, how can you react when you don't have any weapons and you don't have anything to protect yourself? So we have nothing here to protect ourselves. So it is not a war. It is a lie. It is not a war. Netanyahu is a liar and a thief.